आज हम बनाएंगे ये बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी chocolate cake. और आज के इस chocolate cake में ना हम कोई cocoa powder यूज़ नहीं करेंगे और बिना eggs और बिना ओवन घर की कढ़ाई में बनेगा ये केक। और टेक्सचर में ना ये एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मॉइस्ट रहेगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा आपको खाने में। तो ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस केक को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये 100 ग्राम Dark Compound Chocolate ली है। वैसे आप इसमें कोई भी और चॉकलेट ले सकते हो, जैसे कि डेयरी Milk या फिर अपनी मनपसंद कोई और चॉकलेट। बट ये जो रॉ कंपाउंड चॉकलेट्स हैं ना, ये थोड़ी सी सस्ती पड़ जाती हैं। ये इस तरह के पैक्स में मिल जाएंगी आपको, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स रहेंगे, 400 या 500 ग्राम की पैकिंग रहेगी और ये बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी आपको मार्केट में और ये काफ़ी सस्ती पड़ जाती हैं। तो अब हम अपनी इस चॉकलेट में डाल देंगे एक चौथाई कप दूध। तो मैंने यहाँ पर ये उबला हुआ दूध लिया है जो अभी रूम टेम्परेचर के ऊपर है। और इन दोनों चीज़ों को अब हम मेल्ट कर लेंगे। उसके लिए चाहो तो आप माइक्रोवेव यूज़ कर सकते हो या फिर डबल बॉयलर मेथड यूज़ कर सकते हो। तो डबल बॉयलर के लिए एक सॉस पैन में थोड़े से पानी को गर्म कर लेना है और जब पानी इस तरह से हल्का हल्का सा उबलना शुरू हो जाए ना, तब गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे अपना ये चॉकलेट वाला बोल। और इसे अब हम लगातार चलाते रहेंगे और लो फ्लेम के ऊपर नीचे पानी से जो हीट आएगी ना, उस वजह से ये जो चॉकलेट है ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो थोड़ी देर में आप देख रहे हो कि चॉकलेट बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो बस इसी के साथ हमारा ये चॉकलेटी मिक्सचर तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस चॉकलेट को ना थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रख देंगे। और इतनी देर में सबसे पहले हम अपनी कढ़ाई यानी कि होममेड ओवन को गर्म होने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए ना कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेकर इसमें नमक डाल लेना है और फिर इसमें कोई स्टैंड या फिर प्लेट को उल्टा करके रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और एक तरफ मोल्ड को भी तैयार करके रखेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 6 इंच का मोल्ड लिया है। इसे पहले ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और फिर मैं इसमें बटर पेपर लगा रही हूँ। आप चाहो तो मोल्ड को मैदे से भी डस्ट कर सकते हो। तो बस मोल्ड तैयार है। अब हम अपना केक का बैटर बनाएंगे। तो इसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ ये एक तिहाई कप ऑयल। कोई भी न्यूट्रल फ्लेवर का रिफाइंड ऑयल आप इसमें यूज़ कर सकते हो। और साथ में इसमें डालेंगे एक तिहाई कप चीनी, क्योंकि चॉकलेट यूज़ कर रहे हैं तो वो भी ऑलरेडी मीठी है, इसलिए चीनी की क्वांटिटी थोड़ी कम रखेंगे। तो इन दोनों चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन 30-40 सेकंड तक, ताकि ये जो मिक्सचर है ना ये एकदम क्रीमी हो जाए। तो इसे मैंने मिक्स कर लिया है। इसके बाद अब हमने ये जो चॉकलेट मेल्ट करके रखी थी ना, इसे भी हम डाल देंगे अपने इस मिक्सचर में। तो अभी ये रूम टेम्परेचर के ऊपर है, तो इस मिक्सचर को डाल के भी एक बार मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ अब मैं इसमें एक चौथाई कप दूध और ऐड कर रही हूँ। तो पहले एक चौथाई कप हमने चॉकलेट में ऐड किया था मेल्ट करने के लिए और एक चौथाई कप हमने और ऐड कर दिया है। तो टोटल दूध की क्वांटिटी रखी है आधा कप। तो बस इसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। और इसके बाद अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें डालेंगे 1 कप Maida. आप चाहो तो इसमें गेहूं का आटा भी ले सकते हो। एक छोटा चम्मच Baking Powder, एक चौथाई छोटा चम्मच Baking Soda और एक पिंच इसमें नमक डाल देंगे। तो इन सारे ड्राई Ingredients को एक बार छान लेंगे।
और इसके बाद इसे मिक्स करने के लिए अब हम एक स्पेचुला यूज़ करेंगे और इसके साथ ना बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसे कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। अच्छा, अगर आपको लगे कि बैटर में बहुत ज़्यादा लम्ब्स हैं तो आप इसे मिक्स करने के लिए विस्क भी यूज़ कर सकते हो। बट जब भी विस्क यूज़ करें ना ड्राई Ingredients को मिक्स करने के लिए, तो दो चीज़ों का ध्यान रखें। एक तो उसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से यूज़ करिएगा और उसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, तो विगरसली या फिर ओवर मिक्स नहीं करना है इस बैटर को। तो बस मैंने इसे मिक्स कर लिया है और ये जो बैटर की कंसिस्टेंसी है ना, ये मुझे थोड़ी सी थिक लग रही है, तो इसमें मैं दो बड़े चम्मच दूध और ऐड कर रही हूँ। आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग रख सकते हैं इसे। तो बस इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हमारा ये चॉकलेटी बैटर बिल्कुल तैयार है। आप देख रहे हो इसकी कंसिस्टेंसी, तो बिल्कुल नॉर्मल केक की तरह हमें इसे भी रिबन जैसा फ्लोई कंसिस्टेंसी में रखना है। तो बस बैटर अब हमारा तैयार है। अब इस बैटर में ना एंड में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच Vinegar यानी कि सिरका। आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हो इसमें। अच्छा, ये Vinegar डालने के बाद भी ना हमें इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करना है, बट थोड़ा सा जल्दी मिक्स करेंगे। और जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा, इस बैटर को साथ के साथ हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा टैप कर लेंगे। तो बस मोल्ड तैयार है और इधर ये कढ़ाई भी अब काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो अब हम केयरफुली मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार 30 मिनट पे आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए आपको इस केक को प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इसे रखे हुए मुझे पूरे 35 मिनट हुए हैं। अब हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। केक काफ़ी अच्छे से फूल गया है और सेंटर में जब टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रहे हैं तो ये भी बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो इसका मतलब है कि केक तैयार है। तो गैस को बंद कर देंगे और इस मोल्ड को ना निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे ताकि केक जो है ये अच्छे से ठंडा हो जाए। और इसे ऊपर कपड़े से ढक कर रखेंगे ताकि इसके ऊपर की सरफेस जो है ये ड्राई ना हो। तो जब तक हमारा ये केक ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए Chocolate Frosting बना लेंगे। और क्योंकि आज के इस केक में हम कोई Cocoa Powder यूज़ नहीं कर रहे हैं तो इसकी फ्रॉस्टिंग के लिए भी मैंने यूज़ की है ये Dark Compound Chocolate. और अब की बार मैंने यहाँ पर ये 150 ग्राम चॉकलेट ली है। तो इस चॉकलेट को मेल्ट कर लेंगे, चाहे तो माइक्रोवेव यूज़ कर लो आप या फिर पहले की तरह डबल बॉयलर मेथड यूज़ कर सकते हो। अच्छा, अगर आप इस तरह से चॉकलेट की बजाय Cocoa Powder से केक बनाना चाहते हो तो उसकी रेसिपी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ उसको चेक कर लीजिएगा। और ये जो चॉकलेट हम मेल्ट कर रहे हैं ना, इससे अब हम बनाएंगे chocolate ganache. तो इसके लिए जब आपकी चॉकलेट इस तरह से मेल्ट हो जाएगी ना, तब आप गैस को पहले बंद कर दीजिए और फिर हम इसमें डालेंगे 1/3 cup Cream. और इसके लिए मैंने यहाँ पर ये non dairy whipping cream use की है। वैसे गनाश बनाने के लिए आप चाहो तो इसमें अमूल फ्रेश Cream भी ले सकते हो। तो बस इस Cream को डाल के ऐसे अच्छे से चॉकलेट के साथ मिक्स कर लेना है। ध्यान रखिए कि ये जो Cream थी ना, ये भी रूम टेम्परेचर पर थी। तो बस इसे मिक्स करने के बाद अब हमारा ये chocolate ganache बिल्कुल तैयार है। आप देख रहे हो कि कितना क्रीमी और लशियस लग रहा है ये। अच्छा, इस गनाश को अब आप चाहो तो किचन काउंटर पर रख दो मेरी तरह, थोड़ी देर में ये ठंडा होकर थोड़ा सेट हो जाएगा, या फिर अगर आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हो।
तो जब गनाश सेट हो जाएगा तब हम सबसे पहले अपनी Cream को विप कर लेंगे, जिसके लिए मैं यहाँ पर ये तीन चौथाई कप Cream ले रही हूँ। और मैंने ये नॉन डेयरी व्हिपिंग Cream ली है, आप कोई भी और Cream ले सकते हो। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि उसमें जो फैट कंटेंट है ना वो कम से कम थर्टी परसेंट होना चाहिए। तो इस Cream को हम विप कर लेंगे तब तक जब तक कि ये एकदम फ्लफ़ी हो जाएगी और इसमें हल्की हल्की से ना स्टिफ पीक्स आनी शुरू हो जाएंगी। तो इसे मैंने विप कर लिया है और आप देख रहे हो कि Cream में पूरी तरह से स्टिफ पीक्स नहीं है, बट फिर भी इस तरह से ये फ्लफ़ी और इसमें थोड़ी पीक्स बन रही हैं। तो इस Cream को अब हम एक साइड पर रखेंगे और इसके बाद अब हम चलेंगे अपने गनाश की तरफ। तो ये जो गनाश हमने ठंडा होने के लिए रखा था ना, तो अब आप देख रहे हो कि ये ठंडा हो गया, थोड़ा सा थिक हो गया है, पहले से थोड़ा सा थिक टेक्सचर हो गया इसका। तो अब हम ना सबसे पहले अपने इस गनाश को विप करेंगे। तो थोड़ा सा पहले इसे विप कर लेना है Cream में डालने से पहले। तो मैंने इसे विप कर लिया है और आप देख रहे हो कि गनाश जो है ये पहले से थोड़ा सा कलर और टेक्सचर दोनों में लाइट हो गया है। तो बस गनाश को पहले इस तरह से विप कर लेना है और फिर इस विप्ड गनाश को ना अब हम थोड़ा थोड़ा करके अपनी Cream में ऐड कर देंगे। तो पहले थोड़ा सा गनाश डाला मैंने इसमें और इसे विप कर लेंगे और फिर बाकी का गनाश डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और विप करेंगे तब तक जब तक कि Cream में अच्छे से स्टिफ पीक्स ना बननी शुरू हो जाएं। तो थोड़ी देर तक विप करने के बाद Cream में स्टिफ पीक्स बनने लग गई हैं और इस स्टेज के ऊपर जब आप इस बोल को उल्टा करके चेक करोगे ना तो ये Cream गिरेगी नहीं, इतना अच्छे से विप करना है हमें इसे। तो बस Cream तैयार है। जब तक इस Cream को यूज़ नहीं करेंगे तब तक के लिए इसे फ्रिज में रख देना है। और इसके बाद अब हम चलेंगे अपने केक की तरफ। तो ये केक भी अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे पहले डीमोल्ड कर लेंगे। तो एक बार चाकू से साइड्स को अलग करके ना किसी भी बोर्ड या फिर प्लेट के ऊपर इसे निकाल लेना है। बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा ये केक। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये चॉकलेटी सॉफ्ट स्पॉन्जी केक, और वो भी बिना Cocoa Powder के। तो अगर आपके पास Cocoa Powder नहीं है तो आप उसके बिना भी अपना chocolate cake बना सकते हो। तो बस इस केक को अब हम पहले लेयर्स में कट कर लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले ऊपर का ये अनइवन पार्ट निकाल देंगे। और इसके बाद अब इस केक को मैं तीन लेयर्स में डिवाइड कर रही हूँ, आप चाहो तो दो लेयर्स में डिवाइड कर सकते हो। तो सबसे पहले इसके लिए दो बाउंड्रीज मार्क कर रही हूँ मैं इस केक के साइड्स पे। और फिर इसके बाद अब मैं एक थ्रेड लेके इसे एक बाउंड्री में डालूंगी इस तरह से। और धीरे धीरे जब आप इस थ्रेड को अपनी तरफ खींचते जाओगे ना तो ये केक बहुत ही आसानी से कट जाएगा। तो केक की एक लेयर अलग हो गई है और इसका टेक्सचर देख रहे हो आप कितना एकदम जालीदार है, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है ये केक। इसी तरह से दूसरी लेयर को अलग कर लेंगे। तो केक की लेयर्स आ गई हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को असेंबल करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले कोई भी फ्लैट सरफेस या फिर बोर्ड ले लो। मैंने यहाँ पर ये चकला लिया है। आइस के ऊपर हम लगाएंगे अपनी ये Cream. आइस के ऊपर रख देंगे अपनी केक की पहली लेयर। और केक का जो मिडल वाला पार्ट था ना उसे मैं हमेशा बेस में यूज़ करती हूँ। तो इसे मॉइस्ट कर लेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ शुगर सिरप लिया है। और इसे बनाने के लिए मैंने एक बड़ा चम्मच चीनी को आधे कप पानी में घुलने तक मिक्स किया था। तो इसके साथ मॉइस्ट कर लेंगे। आप चाहो तो प्लेन पानी से भी इसे मॉइस्ट कर सकते हो। तो बस इसे अच्छे से मॉइस्ट करने के बाद अब हम इसके ऊपर Cream लगाएंगे। Cream को डायरेक्ट भी लगा सकते हो या फिर इस तरह से पाइपिंग बैग में फिल करके लगा लो आप। इसे ऊपर से थोड़ा स्मूथ कर देंगे।
और इसके ऊपर अब हम रखेंगे केक की सेकेंड लेयर। केक का जो टॉप वाला पार्ट था उसे मैं उल्टा करके सेकेंड लेयर में यूज़ कर रही हूँ। तो बस सारे स्टेप्स को अब हम रिपीट करते जाएंगे। पहले इसे भी मॉइस्ट कर लेंगे, फिर इसके ऊपर लगाएंगे Cream और इसे थोड़ा स्मूथ कर लेंगे और साइड से भी एक बार थोड़ा स्मूथ करेंगे। इससे जो केक की लेयर्स हैं ना ये सभी एक लेवल पर रहेंगी। और इसके बाद अब अब इसके ऊपर जाएगा केक का टॉप पार्ट और इसे भी मॉइस्ट कर लेंगे शुगर सिरप के साथ और फिर इसके ऊपर भी लगा देंगे Cream. और अब की बार Cream जो है ये ऊपर भी लगानी है और साइड्स पे भी लगा देंगे और फिर इसे थोड़ा थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। और इसके बाद फाइनल फिनिशिंग के लिए मैं यहाँ पर ये कार्ड यूज़ कर रही हूँ, आप कोई केक स्क्रेपर ले सकते हो। और बहुत ज़्यादा इसे फिनिश करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम सारे सर्फेसिस को कवर कर लेंगे। तो इसे थोड़ा सा फिनिश करने के बाद अब इस केक की गार्निशिंग के लिए ना ये जो केक की टॉप लेयर हमने रिमूव की थी ना इसको हम हाथों से ही इस तरह से क्रश कर लेंगे और फिर इसका जो चूरा बनेगा ना इसे हम अपनी केक की साइड पर इस तरह से लगा देंगे। तो कोई भी केक की वेस्टेज नहीं है इसमें, सारा का सारा केक यूज़ हो जाएगा। और इसके बाद अब मैंने थोड़ा सा गनाश लिया है। अब ये जो गनाश है ये पाइपिंग कंसिस्टेंसी में है, तो इसे एक पाइपिंग बैग में फिल करके सबसे पहले हम इस तरह से केक की साइड्स पे ड्रिप्स बना लेंगे। और ये जो पाइपिंग गनाश है इसको बनाने का प्रोसीजर बिल्कुल सेम रहेगा पहले की तरह, बस इसकी जो क्वांटिटीज़ हैं वो अलग होंगी, जिसको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप वहाँ उसे चेक कर लीजिएगा। तो साइड पे ये ड्रिप्स बनाने के बाद अब हम इसकी साइड की बाउंड्री पर भी ये गनाश लगा देंगे और इसे ऊपर से थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। और इसके बाद ये जो सेंटर की स्पेस है इसमें मैं फिर से डाल रही हूँ अपना ये क्रश किया हुआ केक। तो बस सारे केक से इसे फिल कर लेंगे। और इसी के साथ तैयार है हमारा ये बिना cocoa powder के बना हुआ चॉकलेटी सॉफ्ट स्पॉन्जी केक। तो इस केक को ना अब हम आधे पौने घंटे के लिए एक बार फ्रिज में रख देंगे और फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो थोड़ी देर के बाद फाइनली अब हमारा ये चॉकलेटी केक बिल्कुल तैयार है। आप देख रहे हो कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। तो आपने देखा कि बिना किसी cocoa powder और बिना eggs और oven हमने ये chocolate cake बनाया है, जिसका जो टेक्सचर है ना ये बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी और एकदम मॉइस्ट है। तो अगर अब आपके पास भी cocoa powder नहीं है बट आपको chocolate cake बनाना है तो आप इस तरह से इसे बना सकते हो, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो फटाफट से ट्राई करो इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं आप इन सारी रेसिपीज़ की मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।